हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to story teller. तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आप हमारे आने वाले वीडियोस को मिस ना करें और ये वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टोरी शुरू होती है और एक एलियन चूहा मार के खा रहा होता है। तभी वहाँ केविन अपनी कार लेके आता है उस एलियन से मिलने जिसने केविन को वहाँ बुलाया हुआ होता है। वो एलियन बोलता है कि मुझे पता है तुम किसी खास तरह के गैजेट तलाश रहे हो केविन। तो केविन कहता है कि कहाँ है वो? तो एलियन बोलता है, मैं उस बंदे से तुम्हें मिलवा सकता हूँ जिसके पास वो है, पर कीमत दुगनी लगेगी। सीन शिफ्ट होता है, बेन और ग्वेन अपनी पुरानी फोटोज को देखकर बातें कर रहे होते हैं। तभी बेन कहता है कि उस टाइम का समर वेकेशन कितना अच्छा था, हर वक्त हीरो टाइम। और केविन उस समय सबकी नज़रों में एक चोर था। इधर केविन रस बकेट में कुछ कर रहा होता है, तभी केविन बोलता है, नजरिया बदला कहाँ है बेन, अभी भी तुम सब मेरे पे नजर रखते हो। इस पर ग्वेन बोलती है, अगर ऐसा होता तो तुम्हें वैन छूने भी ना देते। फिर ग्वेन वैन की तरफ बढ़ती है, तभी केविन कहता है, एक मिनट रुको, और फिर वो अब मैं इंजन चेक करने वाला हूँ बोल के वैन लेके भागने लगता है। बेन बिगचिल बन के उसका पीछा करता है, रास्तों पर बर्फ की परत बिछा देता है, पर केविन ने कुछ एडवांस अटैचमेंट्स किए थे वैन में जिससे वो आसानी से ड्राइव कर लेता है। केविन देखता है कि बेन उसका पीछा नहीं छोड़ रहा, तो वो उससे पीछा छुड़ाने के लिए एक एडवांस्ड वेब शूटर फायर करता है, जिससे कि बेन उसमें फंस जाता है और केविन वैन लेके निकल जाता है। ग्वेन पीछे से आती है तो बेन कहता है कि मैंने उस पर विश्वास कैसे कर लिया, वो धोखेबाज और चोर है। इस पर ग्वेन कहती है कि केविन बदल गया है बेन, हम भी तो बदल गए हैं। फिर ग्वेन केविन का एक रुमाल निकाल के उसे ढूंढने की कोशिश करती है और ढूंढ भी लेती है। इधर केविन वैन लेके उस एलियन के पास पहुंचता है तो वो एलियन वैन को देख के बोलता है, तो क्या बदले में ये गाड़ी दोगे? ना, खटारा है खटारा। इस पर केविन कुछ एडवांस फीचर्स दिखाता है वैन की, तो एलियन कहता है कि हाँ हाँ अभी भी यही कहूँगा, खटारा है, हालांकि कुछ चीजें हैं कीमती। इस पर केविन कहता है कि तुम्हारा दोस्त इसे खरीद लेगा, ले चलो उसके पास। इस पर वो एलियन कहता है कि हाँ हाँ, पर ये उस तक पहुंचे तब ना। ये कह के वो अपने कांटेदार बालों से केविन पर अटैक कर देता है, जिससे वो हिल भी नहीं पाता। वो एलियन कहता है कि इन्हें बेच के मैं अपने सारे कर्ज उतारूंगा और हाँ थोड़ी बहुत अयासी भी करूंगा, और अगर तुम चल फिर सको तो उससे मिल लेना जिसके पास वो गैजेट है, उसका नाम है वोल्केनस और वो तो तुम्हें जानता है और ख़त्म करना चाहता है। ये बोल के वो एलियन वैन लेके भाग जाता है। बेन ग्वेन केविन के पास पहुंचते हैं तो केविन कहता है, जानता हूँ तुम मुझसे नाराज हो गए। इस पर बेन बिगड़ते हुए बोलता है, नाराज? तुमने ग्रैंडपा का घर छीना है, वो आएंगे तो कहाँ रहेंगे? इस पर ग्वेन कहती है कि क्यों आपस में लड़ रहे हो, इसमें भी कोई खास वजह होगी, है ना केविन? तभी केविन कहता है कि हाँ। तब बेन कहता है तुम्हारे लिए खास होगी, अगर वैन वापस ना लाए ना तो दिखा दूंगा। तभी केविन कहता है एक सेकंड रुको, और वो वैन की लोकेशन दिखाता है। तभी ग्वेन कहती है कि अच्छा तो तुम वैन में ट्रैकर लगा रहे थे। इस पर केविन बोलता है कि कैसे मैं इतनी कीमती प्लम्बर टेक्नोलॉजी किसी और को चुराने देता। फिर वो सब वैन की लोकेशन पे पहुंचते हैं तो देखते हैं वैन में से सब चीज निकाल लिया हुआ होता है। तभी बेन कहता है शाबाश, जब हम खुद की गाड़ी को चोरी होने से नहीं बचा पाए तो पूरे प्लेनेट को एलियन हमले से क्या खाक बचा पाएंगे। इस पर केविन कहता है गुस्सा थूक दो। तो बेन कहता है कि भागने की कोशिश मत करो केविन। तो केविन कहता है तो अब क्या तुम कोई एलियन बन के मेरे साथ मारपीट करने वाले हो?
तो बेन कहता है कि इरादा तो कुछ ऐसा ही है। तभी वो एलियन वापस आता है और वैन से एक गैजेट निकालते हुए बोलता है, मिल गया, तब से लग रहा था कुछ भूल रहा हूँ। जैसे ही वो निकलता है, ग्वेन, बेन और केविन उसके सामने आ जाते हैं। फिर वो भागने जाता है, पर बेन echo echo बन के उसको घेर लेता है। इस पर वो एलियन कांटेदार बालों से अटैक करता है, जिससे सभी echo echo बेहोश हो जाते हैं, एक को छोड़ के। इधर ग्वेन पीछे से हमला करने जाती है, तभी केविन ग्वेन को झुकने को कहता है। इस पर वो एलियन सतर्क हो जाता है और दोनों पे अटैक कर देता है, जिससे वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। इधर बेन और वो एलियन दोनों आमने सामने होते हैं, तभी दोनों एक दूसरे पे अटैक करते हैं। तो बेन सोनिक साउंड निकालता है, जिससे उसके कांटेदार बालक के उसी को लग जाते हैं, फिर वो बेहोश हो जाता है। फिर जब एलियन को होश आता है तो वो देखता है वो बंधा हुआ होता है, वो अटैक करने जाता है। तभी बेन कहता है कि तुम्हारे कांटेदार बालों को मैंने चिपका दिया है। बेन कहता है अब बताओ चक्कर क्या है। इस पर वो एलियन केविन पे सारा आरोप लगा देता है कि ये तुम्हारी वैन किसी और को बेचने वाला होता है, इस पर विश्वास मत करो, पता भी नहीं चलेगा और ये धोखा दे देगा। इस पर बेन कहता है ये तो है, मतलब ही खुदगर्जी केवल अपने बारे में सोचते हैं। और केविन से बोलता है क्यों केविन, अपने सफाई में कुछ नहीं कहोगे? तो केविन कहता है कि होगा भी तो कुछ नहीं कहने वाला, तुम होते कौन हो मुझसे सफाई मांगने वाले, और तुम भी ग्वेन, मुझे नहीं रहना तुम दोनों के साथ। ये बोल के वो वहाँ से चला जाता है। केविन एक जगह पहुँचता है जहाँ पे कुछ छोटे छोटे एलियंस उसे घेर के खड़े होते हैं। तो केविन कहता है मुझे अपने बॉस के पास ले चलो। केविन वोल्केनस के पास आता है जिसके पास वो गैजेट होता है। वोल्केनस केविन को देख के बोलता है समझ नहीं आ रहा तुम्हारे साथ क्या करूँ, तुम्हारे साथ सौदा करूँ या तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूँ, तुम्हारी वजह से मैं अर्थ पे फंसा हुआ हूँ। इस पर केविन कहता है छोड़ो ना पुरानी बातें, आज के सौदे की बात करो। तभी वोल्केनस एक होलोग्राफिक गैजेट दिखा के बोलता है कि ये जो तुम्हें चाहिए वो मेरे पास है, अब बताओ बदले में क्या दोगे। इस पर केविन कहता है कि देखो मेरे पास बहुत सारी प्लमर टेक्नोलॉजी थी पर चोरी हो गई, तुम ही बताओ मैं इसको पाने के लिए क्या करूं। तभी वोल्केनस कहता है उधारी का सौदा करना चाहते हो, और एक क्रिस्टल निकालता है जिस पे केविन का हाथ ज़बरदस्ती रखवा देता है। चूंकि केविन एक एब्जॉर्बर होता है तो वो उस क्रिस्टल को एब्जॉर्ब करके पूरा क्रिस्टल में बन जाता है। वोल्केनस कहता है कि ये टेटानाइट है, पूरी गैलेक्सी का रेयर और कीमती पत्थर, तुम्हारे शरीर से एक एक क्रिस्टल का पार्ट निकाल के मैं बेच दूंगा। तभी केविन कहता है कि भले ही मेरी एक एक खाल बेच दो पर ये होलोग्राफिक बेन टेनिसन को दे देना। तभी वोल्केनस कहता है कि अच्छा, और तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हारी मांग पूरी करूंगा। तभी बेन और ग्वेन वहां जाते हैं और बेन कहता है क्योंकि ये केवल उसकी अकेले की मांग नहीं है, हमारी भी है। तभी केविन कहता है कि तुम सब यहाँ, तो बेन कहता है कि हाँ, देखने आए थे कि तुम्हारा नकली का गुस्सा कौन शांत करता है। फिर बेन बिगचिल बन के वोल्केनस से भिड़ जाता है और ग्वेन उनके चमचों से। थोड़ी बहुत फाइट के बाद बेन वोल्केनस के सूट को अंदर से फ्रीज करते हुए बाहर निकलता है, जिससे उसका सूट ब्लास्ट कर जाता है। इधर ग्वेन केविन को छुड़ाती है और उसे छूती है तो वो ठीक हो जाता है। फिर बेन वोल्केनस की तरफ देख के पूछता है कि इसका क्या करना है, तो केविन कहता है करना क्या है, हिसाब चुकता हुआ।
तभी केविन बेन को वो गैजेट दिखाता है तो बेन कहता है तुम्हें ये गैजेट चाहिए था? तो केविन कहता है कि इसमें कुछ खास है। इस पर बेन कहता है कि तुम्हें हमें बताना चाहिए था केविन। तो केविन कहता है कि मैंने पहले बहुत से ऐसे बुरे काम किए हैं जिनके बारे में कोई विश्वास भी नहीं कर सकता, तो अगर मैं तुम्हें बताता तो तुम सब यकीन नहीं करते। इस पर बेन कहता है कि तुम्हें अपनी सोच बदलनी होगी केविन, तुम्हें बीते हुए कल के बारे में नहीं आने वाले कल के बारे में सोचना चाहिए। केविन कहता है लेक्चर अच्छा था पर इसे एक्टिवेट तो करो। बेन उसे एक्टिवेट करता है तो वो ग्रैंडपा मैक्स की मैसेज होती है जिसमें वो बताते हैं कि बेन अगर ये मैसेज तुम देख रहे हो तो तुम सही राह पे हो, पर ये सब तुम अकेले नहीं कर सकते। अभी तक तुम्हारी मुलाकात बहुत से प्लम्बर बच्चों से हुई होगी पर तुम्हें और भी ढूंढने होंगे, तुम्हें मिलके एक मजबूत टीम बनानी होगी। तो दोस्तों एपिसोड 4 यहाँ पे ख़त्म होता है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताना, और ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर से सेट कर लेना। मिलते हैं एक और एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय।